नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihari news. मैं हूं आपके साथ राजमोहन तिवारी। 31 अगस्त को अनलॉक थ्री की मियाद पूरी हो रही है। उसके दो दिन पहले 29 अगस्त की शाम भारत सरकार गृह मंत्रालय ने अनलॉक फोर के संबंध में गाइडलाइन जारी कर दी। इस गाइडलाइन में बताया गया है कि कौन से वे प्रतिबंधित क्षेत्र थे जो पहले प्रतिबंधित थे, लेकिन अनलॉक फोर में उन्हें खोलने की अनुमति दी गई है, और वे कौन से क्षेत्र हैं जो पहले भी प्रतिबंधित थे, अब भी अनलॉक फोर में उन पर पाबंदियां जारी रहेंगी। सबसे पहले हम बात करेंगे स्कूल कॉलेजेस को लेकर। तो स्कूल कॉलेजेस कोचिंग के संबंध में बताया गया है कि 30 सितंबर तक स्कूल कॉलेजेस कोचिंग नहीं खुलेंगे, बंद रहेंगे। लेकिन इसके साथ ही एक और जानकारी इसमें दी गई है कि कक्षा 9 से 12वीं तक के वे बच्चे जो कंटेनमेंट जोन से बाहर के हैं, वे अपने स्कूलों में जाकर शिक्षक से मार्गदर्शन प्राप्त कर सकते हैं, उनसे पढ़ाई से जुड़ी सलाह ले सकते हैं, लेकिन अपने माता-पिता की लिखित अनुमति के बाद ही, यानी उस, उनके माता-पिता अगर लिखित में ये अनुमति देते हैं कि ठीक है, मेरा बच्चा जाकर स्कूल में शिक्षक से मिलकर अपना जो भी डाउट है या कोई सलाह है, किसी प्रकार का मार्गदर्शन चाहता है तो वो जाकर ले सकता है, तो फिर आप कक्षा 9 से 12वीं तक के बच्चे स्कूल में जाकर इस संबंध में शिक्षक से मार्गदर्शन प्राप्त कर सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं उन क्षेत्रों के बारे में जिन्हें अनलॉक फोर में रियायत दी गई है। सबसे पहला बात है मेट्रो के संबंध में जानकारी दी गई है कि 7 सितंबर से चरणबद्ध तरीके से मेट्रो खोले जाएंगे, लेकिन बिहार में मेट्रो है नहीं तो ये खबर आपके लिए ज़्यादा अहमियत नहीं रखता है। लेकिन कुछ खबरें हैं, कुछ रियायत के क्षेत्र हैं जो आपके लिए अहमियत रख सकते हैं। उसमें सबसे पहला बात आता है सामाजिक, academic, sports, entertainment, cultural, religious, political, यानी सामाजिक, खेल, मनोरंजन, सांस्कृतिक, धार्मिक और राजनीतिक समारोह को अनुमति दी गई है 21 सितंबर से, यानी 21 सितंबर से यह गतिविधियां आप 100 लोगों के साथ कर सकते हैं, यानी एक छत के नीचे 100 लोगों की मौजूदगी में आप सामाजिक, खेल, मनोरंजन, सांस्कृतिक, धार्मिक और राजनीतिक समारोह कर सकते हैं, लेकिन 21 सितंबर से, 21 सितंबर के पहले नहीं। लेकिन यह भी ध्यान रखना होगा कि इस गतिविधियों के दौरान आप सोशल डिस्टेंसिंग अपनाएं, मास्क का उपयोग करें। शादी समारोह जिसमें कि अभी 50 लोगों के ही शामिल होने की अनुमति है, उसे भी 21 सितंबर से बढ़ाकर 100 लोगों को शामिल करने की अनुमति दे दी गई है, यानी 100 लोग शादी समारोह में और फ्यूनरल में भी 21 सितंबर के बाद 100 लोग शामिल हो सकते हैं। और बात करें cinema hall, swimming pools, entertainment parks की, थिएटर की, तो ये सभी 30 सितंबर तक बंद रहेंगे, ये नहीं खुलेंगे। लेकिन ओपन थिएटर जो है, ओपन एयर थिएटर, वो 21 सितंबर से खोला जा सकता है।
अन्य जो UNLOCK 4 में गाइडलाइन में जो बताया गया है उसमें यह साफ कहा गया है कि राज्य हो या केंद्र शासित प्रदेश की सरकार, वो किसी भी प्रकार का स्थानीय लॉकडाउन घोषित नहीं कर सकती है। वो राज्य में हो, जिला में हो, सब डिवीजन में हो या शहर लेवल पर हो, आप कंटेनमेंट जोन के बाहर लॉकडाउन घोषित नहीं कर सकते हैं। यह साफ-साफ सेंट्रल गवर्नमेंट के गाइडलाइन में लिखा गया है कि अगर आप लॉकडाउन घोषित कर रहे हैं इन क्षेत्रों में तो सबसे पहले आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से इस संबंध में सलाह लेना होगा, उनसे बात करनी होगी, तभी आप इस संबंध में लॉकडाउन घोषित कर सकते हैं। बिना सेंट्रल गवर्नमेंट के अब कोई लॉकडाउन घोषित किसी भी जिला, शहर में या राज्य में नहीं लगाया जा सकता है। साफ-साफ सेंट्रल गवर्नमेंट का यह आदेश है। अगर बात करें अन्य छूटों की तो अनलॉक 3 में जो छूट थी वो बनी रहेगी, उसमें कुछ घटाया नहीं गया है, रियायत को ही बढ़ाया गया है, जो कि मैंने आपको अभी बता दिया कि क्या रियायत दी जाएगी। तो जो भी रियायत है वो 21 सितंबर के बाद से ही है, उसके पहले कोई रियायत नहीं है। लेकिन पब्लिक आदेश भी जारी है, यानी जो पब्लिक है उसके लिए भी कुछ गाइडलाइंस जारी की गई है। इसमें कहा गया है कि पब्लिक प्लेसेस पर हर किसी को मास्क पहनना अनिवार्य होगा, फेस कवर आपका होना चाहिए, यानी आपका मुंह पब्लिक प्लेसेस पर ढका होना चाहिए, चाहे वो आप काम कर रहे हो या ट्रांसपोर्ट में हो, कहीं जा रहे हो, किसी भी सार्वजनिक जगह पर आपके चेहरे पर मास्क होना चाहिए, आपका चेहरा ढका होना चाहिए। सोशल डिस्टेंसिंग भी पब्लिक प्लेसेस पर अनिवार्य है, यानी 2 गज की दूरी आपको बनाकर रखनी है। इसके अलावा थूकते हैं अगर आप सार्वजनिक जगहों पर तो आपके ऊपर फाइन लगाया गया है, लगाया जाएगा। साफ साफ इसमें आदेश दिया गया है UNLOCK 4 में कि आप किसी भी सार्वजनिक जगहों पर थूक नहीं सकते हैं। अगर थूकते हैं तो वहां की सरकार, मतलब राज्य और केंद्र शासित जो सरकार की जो अधिकार है उसके तहत आपके ऊपर फाइन लगाया जाएगा। तो इस चीज का भी आप ध्यान रखेंगे कि फेस मास्क बाहर आपको लगाना है, पब्लिक प्लेस पर हो चाहे वर्क प्लेस पर हो या ट्रांसपोर्ट मतलब कहीं आवागमन के क्षेत्र में हो, आपको लगाना है। सोशल डिस्टेंसिंग भी अपनानी है पब्लिक प्लेसेस पे, और बाहर आपको सार्वजनिक जगहों पर नहीं थूकना है। तो UNLOCK 4 की सबसे बड़ी खबर यही है कि स्कूल कॉलेज 30 सितंबर तक बंद रहेंगे, नहीं खुलेंगे, लेकिन सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक, धार्मिक गतिविधियां जो हैं, खेल की गतिविधियां हैं, वो 21 सितंबर से आप कर सकते हैं, लेकिन 100 लोगों की मौजूदगी में, इससे ज़्यादा की मौजूदगी में नहीं कर सकते हैं। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।